हेलो, आज हम अपना टॉपिक करेंगे Indus river System. तो जैसे कि आप मैप, मैप में देख रहे हैं कि ये Indus रिवर है, Indus, और जो इसकी सहायक नदियां हैं झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास और सतलज, इनके बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे। तो शुरुआत करते हैं Indus रिवर से। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। इसका ओरिजिन माउंट कैलाश और लेक मानसरोवर के पास से होता है। दो धाराएं हैं, सेंगे जांगपो और गार सांगपो, ये आपस में मिलकर Indus रिवर का निर्माण करती हैं। इसकी ट्रिब्यूटरी, इनके बारे में अभी हम अच्छे से पढ़ेंगे। तो देख लेते हैं, जांस्कर, सुरु, सोन, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलुज और पंचनद। और ऐसी राइट में इसकी श्योक, कुंजा, गिलगित, स्वात, कुनार, काबुल, कुर्रम, गोमल, झोब। और इसकी लेंथ 3180 किलोमीटर है और ये अरेबियन सी में जाके गिर जाती है। तो जैसा कि आप मैप में देख लेते हैं कि ये Indus रिवर है और यहाँ पे इसमें श्योक रिवर आके मिल गई। तो ये आगे बढ़ी, इसमें गिलगित आके मिल गई। तो ये आगे बढ़ी, इसमें स्वात, कुनार, काबुल ये आके मिल गई, सोहन और ये तोची और ये गुमल, कुंदार, झोप। ये ज़्यादातर ये जो रिवर है ये बस नाम ही देख लेना क्योंकि ये पाकिस्तान में है तो इतना ज़्यादा हमें मतलब भी नहीं है। तो ये आगे बढ़ गई। फिर इसकी एक इम्पोर्टेंट ट्रिब्यूटरी है झेलम, ये झेलम है। फिर ये जो तीसरी है ये चेनाब है। फिर ये रावी और ब्यास और ये सतलुज। और ये पांच नदियाँ जैसे झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलुज, ये आपस में मिलकर पंचनद का निर्माण करती हैं। तो ये फिर ये Indus बन गई और ये बाद में अरेबियन सी में जाके गिर गई। तो देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। जैसे ऋग्वेदा में इसे Sindhu कहा गया है, ग्रीक में इंडोस कहा गया है। फेमस सिटी इंडिया में लेह और हैदराबाद, एक पाकिस्तान में भी पड़ता है हैदराबाद, ये फेमस सिटी है। और एंशिएंट सिटी ऑफ मोहनजोदड़ो, वो मोहनजोदड़ो Sindhu रिवर के तट पे ही थी। और Indus वाटर ट्रीटी एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रीटी है और इस पर भी थोड़ा विवाद भी चल रहा है। ये 19 सितंबर 1960 को हुई थी। ये हुई थी जवाहरलाल नेहरू और अयूब खान के बीच में कराची में। और इस ट्रीटी में क्या हुआ था कि जो ईस्टर्न रिवर है ब्यास, रावी, सतलुज, वो इंडिया को दे दी गई थी और जो वेस्टर्न रिवर है Indus, झेलम, चेनाब, वो पाकिस्तान को दे दी गई थी। तो देख लेते हैं कि जैसे ये Indus, झेलम, चेनाब, ये तो दे दी इन्होंने पाकिस्तान को और इंडिया को दे दी इन्होंने रावी, ब्यास और सतलुज। तो देख, और जो ये इसके अकॉर्डिंग क्या हुआ था कि जो 20% पानी था Indus वाटर System का वो इंडिया को मिल गया था और 80% पाकिस्तान को मिल गया था। और ये जो ट्रीटी कराई थी वर्ल्ड बैंक ने करवाई थी। ऐसे झेलम रिवर के बारे में देख लेते हैं, इसका सोर्स है वेरीनाग स्प्रिंग, पीर पंजाल श्रेणी, और इसकी लेंथ 725 किलोमीटर और एंशिएंट सिटी वितस्ता, इस, इसका एंशिएंट नाम है वितस्ता। और हाइडेस्पेस इसे ग्रीक में भी कहते हैं। बैटल ऑफ हाइडेस्पेस हुआ था अलेक्जेंडर और पोरस के बीच में। अलेक्जेंडर इसे सिकंदर कह देते हैं और ये पोरस राजा पुरु, इनके बीच में हुआ था 326 बीसी में। उसमें क्या हुआ था कि अलेक्जेंडर ने पोरस को हरा तो दिया था, लेकिन फिर बाद में इनमें मित्रता हो गई थी और इन्होंने अप, इन, अपना सारा राज्य, मतलब इसका जो राज्य था पोरस का, वो वापस कर दिया था। और ये हुआ था 326 बीसी में। और ये जो तिथि है ये 326 बीसी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे यहाँ जो इतिहास लिखा जाता था वो पुराणों में और जितने भी ग्रंथों में लिखा जाता था वहाँ पे जो एग्जैक्ट तिथि थी वो नहीं लिखी जाती थी कहीं भी। तो इसी से हमारे इतिहास का जो कालक्रम निर्धारण करने में पता, पता लगता है, काल निर्धारण में सहायता मिलती है बैटल ऑफ हाइडेस्पेस से। और ये वुलर लेक में से होकर गुजरती है और इसकी जो ट्रिब्यूटरी है किशनगंगा, उसे पाकिस्तान में नीलम कहते हैं, लिदर और सिंध है। झेलम की ट्रिब्यूटरी है किशनगंगा, लिदर और सिंध। और चेनाब रिवर, इसका ओरिजिन बड़ा लाचा से, लाहौल स्पीति जांस्कर रेंज, बड़ा लाचा से चेनाब रिवर निकलती है। इसका वैदिक नेम अस्कनी, इसकी लेंथ 960 किलोमीटर। इसमें क्या होता है, दो स्मॉल रिवर होते हैं चंद्रा और भागा, आपस में मिलकर वो चेनाब रिवर का निर्माण करती है। ऐसे ही रावी रिवर, परुष्णी या इरावती, इसका वैदिक नेम पुरुषनी या इरावती था। Battle of ten kings, Rigveda में एक युद्ध का वर्णन है, वो था बैटल ऑफ टेन किंग्स, यानी 10 राजाओं का युद्ध। और उसमें भरत नाम के राजा, भरत नाम का राजा था। तो जो भी है वो पुरानी बात है। और तो ओरिजिन इसका बड़ा भंगल नियर रोहतांग पास, कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट, हिमाचल प्रदेश से होता था। और फेमस सिटी लाहौर और पीर पंजाल और धौलाधार रेंज के बीच में होकर बहती है। और रावी रिवर फॉर्म करती है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में एक बॉर्डर भी। ब्यास के बारे में देख लेते हैं। इसका वैदिक नेम अर्जी कुजा, अर्जी कुजा, और इसे पुराना नाम बिपाशा भी था इसका। और इसका सोर्स ब्यास कुंड, रोहतांग पास, हिमाचल प्रदेश, 470 किलोमीटर की है ये। और ये इसके बारे में फैक्ट है कि एंटायरली इंडिया में है, ब्यास रिवर एंटायरली इंडिया में है। हरिके वेटलैंड में ये सतलुज के से मिल जाती है। इसकी एक ट्रिब्यूटरी है पार्वती, वो ब्यास की ट्रिब्यूटरी है। सतलुज के बारे में देख लेते हैं। राकस लेक, मानसरोवर झील के पास एक राकस लेक भी है।
राकस, राक्षस से बना हुआ है, तो राकस लेक मानसरोवर के पास है। और सतुद्री इसका एंसेंट नेम है, लॉन्गेस्ट ऑफ फाइव रिवर्स। इन पांचों रिवर में सिंधु सिंधु को छोड़ के झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलुज में ये जो सिंधु की ट्रिब्यूटरी है झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलुज, उसमें सतलुज सबसे बड़ी है। और शिपकीला दर्रे से ये भारत में आ जाती है। और सतलुज यमुना लिंक है, इस पर विवाद चल रहा है अभी, 214 किलोमीटर की है। और इसकी ट्रिब्यूटरी है स्पीति और बसपा। इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। रतले हाइड्रो पावर स्टेशन ये कहाँ पे? चेनाब में, जम्मू कश्मीर, चेनाब नदी पे जम्मू कश्मीर में रतले। ऐसे ही इंदिरा गांधी कैनल स्टार्ट होती है हरिके बैराज से और ये सतलुज रिवर से स्टार्ट होती है इंदिरा गांधी कैनल, जिसने राजस्थान में बहुत अच्छे से बहुत अच्छा काम किया है। मतलब इस रिवर से ही वहाँ पे सिंचाई में बहुत प्रगति हुई है। इंदिरा गांधी कैनल सतलुज रिवर से निकलती है। भाखड़ा नंगल प्रोजेक्ट वो सतलुज रिवर पे हिमाचल प्रदेश में। बगलिहार डैम चेनाब रिवर पे जम्मू कश्मीर में। नाथपा झाकरी डैम सतलुज रिवर हिमाचल प्रदेश में। सलाल चेनाब पे, पोंग ब्यास, पंधो ब्यास, चोतक सूरू रिवर जम्मू कश्मीर में। ऐसे ही दुलस्ती चेनाब, निम्मो बाजगो इंदस रिवर पे है, पकुल चेनाब पे है, उरी सेकंड डैम झेलम रिवर पे है। और कुल्लू वैली वो ब्यास रिवर के किनारे स्थित है। कुल्लू फेमस, ये टूरिज्म के लिए फेमस है कुल्लू। और कारगिल है वो सूरू रिवर के किनारे स्थित है और सूरू हमारी इंदस रिवर की tributary. Thank you, subscribe study G.K, thank you.